घमंडी रामलाल सेठ। बहुत समय पहले की बात है। रामपुर नामक गांव में एक रामलाल सेठ रहता था। सेठ बहुत धनवान था। सेठ की गांव में सबसे बड़ी सोने चांदी की दुकान थी। सेठ को अपनी अमीरी का बहुत घमंड था और सेठ अपने आसपास रहने वाले पड़ोसियों को बहुत नीचा दिखाता था। पर एक दिन रामलाल सेठ के साथ एक अजीब सी घटना हुई।
उसने अपने सपने में देखा कि उसकी गांव में सबसे बड़ी दुकान तूफान के आने से टूट गई और वहां कुछ भी नहीं बचा और बचा हुआ सोना, चांदी और जेवरात जंगल में रहने वाले चोर चुरा कर ले गए। जब वह सुबह उठा तो उसने जो सपना देखा था वह सब सच हो गया। रामलाल बहुत भयभीत और लाचार हो गया और अंत में रामलाल सेठ की मदद उसके आसपास रहने वाले लोगों ने की। फिर रामलाल को अपनी हरकतों पर बहुत ही शर्मिंदगी हुई। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें कभी अपने पैसों पर घमंड नहीं करना चाहिए और ना ही दूसरों को नीचा दिखाना चाहिए। ऐसी ही और भी रोमांचक भरी कहानी सुनने के लिए आप नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये कहानी सुनने के लिए आपका धन्यवाद।